एक बार पुनः स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का Subhash study centre YouTube channel पर। और आज का यह वीडियो कक्षा 10 के छात्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ साझा करूंगा हिंदी विषय के ऐसे मॉडल पेपर का फुल सॉल्यूशन जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि किस तरीके से आपको प्रश्नों के उत्तर देना है अपनी बोर्ड परीक्षा में, और यह मॉडल पेपर काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपकी बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या एक जो कि एक का के अंतर्गत पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। पहला कथन है डॉक्टर रामविलास शर्मा जाने माने आलोचक हैं। दूसरा कथन है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी प्रसिद्ध नाटककार हैं। और तीसरा कथन है भारतीय संस्कृत के लेखक डॉक्टर रामधारी सिंह दिनकर हैं। और चौथा कथन है चिंतामणि निबंध के लेखक वियोगी हरि हैं। और यह प्रश्न पूछा जाएगा कुछ इस तरीके से एक नंबर का आपकी बोर्ड परीक्षा में भी, और कथन जो होंगे बदले भी हो सकते हैं और हो सकता है कि यहाँ से भी कथन आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएं। तो इसलिए यह मॉडल पेपर आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। और यदि यह मॉडल पेपर आप तैयार कर लेते हैं तो आपकी बोर्ड परीक्षा में यहाँ से प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है यह मॉडल पेपर। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, डॉक्टर रामविलास शर्मा जाने माने आलोचक हैं। डॉक्टर रामविलास शर्मा जाने माने आलोचक हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको लिखना है प्रश्नोत्तर नंबर एक। और यहाँ आप देख सकते हैं इस साइड में एक का, का कौन सा विकल्प सही है। पहला विकल्प सही है, डॉक्टर रामविलास शर्मा जाने माने आलोचक हैं। प्रश्न संख्या एक खा जो कि इस प्रकार से है, निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के लेखक का नाम लिखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प है ठूठा आम, दूसरा विकल्प है रेती के फूल, तीसरा है कानन कुसुम और चौथा विकल्प है दुनिया रंग बिरंगी। आपको क्या करना है, किसी एक रचना के लेखक का नाम लिखना है जिसके लिए एक नंबर निर्धारित है। तो इस प्रश्न के उत्तर में मैं आपको बताऊंगा ठूठा आम के लेखक कौन हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लिखना है आपको इस प्रश्न का उत्तर, ठूठा आम। इस तरीके से एक खा आपको डाल देना है। जिस भी रचना के लेखक का नाम लिखें आप उसका नंबर यहाँ पर और उस रचना का नाम यहाँ पर आप लिखेंगे। और जो भी लेखक हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं ठूठा आम के लेखक कौन हैं, भगवत शरण उपाध्याय। तो जिस रचना का नाम आप लिखना चाहें यानी जिस रचना के रचनाकार का नाम लिखना चाहें उस रचना का नाम यहाँ पर और उसके बाद उसके लेखक का नाम यहाँ पर आपको लिखना होगा। तो अगला प्रश्न क्या है, यहाँ आप देख सकते हैं। प्रश्न संख्या एक गा के अंतर्गत पूछा गया है, जंजीरें और दीवारें किस विधा पर आधारित रचना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं पहला विकल्प है संस्मरण, दूसरा विकल्प है यात्रा साहित्य, तीसरा विकल्प है आत्मकथा और चौथा विकल्प है कहानी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का, जंजीरें और दीवारें किस विधा पर आधारित रचना है? तो यह संस्मरण विधा पर आधारित रचना है और यह किसकी रचना है? राम वृक्ष बेनीपुरी जी की रचना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। एक गा का पहला ऑप्शन सही है, जंजीरें और दीवारें किस विधा की रचना है? संस्मरण विधा पर आधारित रचना है। अगला प्रश्न क्या है, यहाँ आप देख सकते हैं, और आपको चैनल की प्लेलिस्ट में अन्य महत्वपूर्ण मॉडल पेपर से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे जिनका मैंने फुल सॉल्यूशन दे दिया है, मैंने हल करा के बता दिया है कि किस तरीके से आपको बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखनी है। तो आप उन मॉडल पेपर से रिलेटेड वीडियो भी देख लें ताकि आप अपनी बोर्ड परीक्षा 2022 में सबसे अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। प्रश्न संख्या एक घा के अंतर्गत पूछा गया है, कंकाल किस विधा की रचना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला विकल्प है उपन्यास, दूसरा विकल्प है कहानी, तीसरा विकल्प है नाटक और चौथा विकल्प है आत्मकथा। तो कंकाल किसकी रचना है? तितली, इरावती और कंकाल ये जयशंकर प्रसाद जी की रचनाएं हैं और ये रचनाएं किस विधा पर आधारित हैं? उपन्यास विधा पर आधारित हैं। तो कंकाल किस विधा पर आधारित रचना है? उपन्यास विधा पर आधारित रचना है। इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखा जाएगा, यहाँ आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको डाल देना है एक घा, और एक घा का पहला ऑप्शन सही है, यानी कंकाल जो है उपन्यास विधा पर आधारित रचना है। अगला प्रश्न है मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या एक अंगा के अंतर्गत क्या पूछा गया है, क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है। और यह प्रश्न पूछा गया है एक नंबर का, यानी जो एक का, एक खा, एक गा और एक घा तथा एक अंगा, ये सभी प्रश्न होंगे बहुविकल्पी और प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का पूछा जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है, तो क्या यह यात्रा साहित्य विधा पर आधारित है, आत्मकथा विधा पर आधारित है, संस्मरण विधा पर आधारित है या फिर कहानी विधा पर आधारित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्या भूलूं क्या याद करूं आत्मकथा विधा पर आधारित रचना है और यह डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथा है। इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, यहां आप देख सकते हैं एक अंगा के अंतर्गत आपका दूसरा ऑप्शन सही है, यानी आत्मकथा। क्या भूलूं क्या याद करूं, आत्मकथा विधा पर आधारित रचना है। मॉडल पेपर का अगला प्रश्न है दो का के अंतर्गत प्रयोगवादी काव्य की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो मैं आपको जानकारी देना चाहूंगा कि आपसे रीत काल की, प्रयोगवादी काव्य की या छायावादी युग की या आदिकाल की दो विशेषताएं जरूर पूछी जाएंगी। आप इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिएगा। तो प्रयोगवादी काव्य की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए और यह प्रश्न पूछा गया है कितने नंबर का, दो नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। और इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्नोत्तर नंबर दो का। इस तरीके से आपको हेडिंग डालना है। इसके बाद हेडिंग क्या पड़ेगी, प्रयोगवादी काव्य की दो विशेषताएं। प्रयोगवादी काव्य की दो विशेषताएं। तो प्रयोगवादी काव्य की सबसे पहली विशेषता क्या है, अति यथार्थता। और दूसरी विशेषता क्या है, विद्रोह का स्वर। पहली विशेषता है अति यथार्थता और दूसरी विशेषता है विद्रोह का स्वर। अगला प्रश्न है मॉडल पेपर का, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या दो खा के अंतर्गत पूछा गया है। यहाँ पर रीति काल की कोई दो प्रमुख प्रवृत्तियां लिखिए। यदि आपसे पूछा जाता है रीति काल की कोई दो प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, और यदि पूछा जाता है कि रीति काल की कोई दो प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए, तो उत्तर एक जैसा ही होगा। यह प्रश्न भी पूछा गया है कितने नंबर का, दो नंबर का पूछा गया है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्नोत्तर नंबर दो का इस तरीके से हेडिंग डालना है और हेडिंग क्या पड़ेगी, रीति काल की दो प्रवृत्तियां, या पूछा जाए कि रीति काल की दो विशेषताएं, तो हेडिंग पड़ेगी रीति काल की दो विशेषताएं। और मैं आपको बताऊंगा रीति काल की दो प्रवृत्तियां बिल्कुल आसान। सबसे पहली है श्रृंगार रस की प्रधानता। सबसे पहली प्रवृत्ति या विशेषता क्या है रीतकाल की, श्रृंगार रस की प्रधानता। और दूसरी क्या है, दूसरी है आश्रयदाताओं की प्रशंसा। दूसरी विशेषता क्या है, आश्रयदाताओं की प्रशंसा। तो रीतिकाल की दो प्रवृत्तियां या विशेषताएं इस प्रकार से हैं। पहली है श्रृंगार रस की प्रधानता और दूसरी है आश्रयदाताओं की प्रशंसा। मॉडल पेपर का अगला प्रश्न है जो कि है दो गा के अंतर्गत छायावाद के किसी एक कवि का नामोल्लेख कीजिए। छायावाद के किसी एक कवि का नामोल्लेख कीजिए। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, प्रश्न उत्तर नंबर दो गा के अंतर्गत आप देख सकते हैं जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रमुख कवि हैं। जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रमुख कवि हैं और छायावाद के प्रमुख कवि, छायावाद के प्रमुख कवि, छायावाद के प्रमुख कवियों को याद करने की मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बता दूं जो कि बिल्कुल आसान है। कवियों को याद करने की ट्रिक, याद करने की एक ट्रिक है मेरे पास और मैं आपको बताना चाहता हूं। आप इस ट्रिक से छायावाद के प्रमुख चार कवियों के नाम हमेशा के लिए याद कर लेंगे। और यदि प्रश्न में आता है छायावाद के प्रमुख दो कवियों के नाम लिखिए, या छायावाद के प्रमुख तीन कवियों के नाम लिखिए, या छायावाद के प्रमुख चार कवियों के नाम लिखिए, या प्रश्न आता है छायावाद के प्रमुख चार स्तंभ लेखकों के नाम लिखिए या कवियों के नाम लिखिए, तो आप इस ट्रिक से उस प्रश्न का सॉल्यूशन दे सकते हैं, उस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। और ट्रिक क्या है यहां पर आप ध्यान दीजिएगा। प्रसाद पंत निराला देवी, प्रसाद पंत निराला देवी। तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, प्रसाद से क्या हो जाएगा? प्रसाद से हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। प्रसाद से क्या हो जाएगा? जयशंकर प्रसाद हो जाएगा, आप ध्यान दीजिएगा। और पंत से क्या हो जाएगा? पंत से हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत हो जाएगा। और निराला से क्या हो जाएगा? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, त्रिपाठी त्रिपाठी निराला। और देवी से क्या हो जाएगा? देवी से हो जाएगा महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा जी को आधुनिक युग की मीरा भी कहा जाता है। आप ध्यान दीजिएगा, महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। तो ट्रिक क्या है? ट्रिक है प्रसाद पंत निराला देवी। ट्रिक है बिल्कुल आसान, प्रसाद पंत निराला देवी। आप याद कर लीजिएगा। छायावाद के प्रमुख कवियों को याद करने का बिल्कुल आसान तरीका ट्रिक के माध्यम से, प्रसाद पंत निराला देवी, प्रसाद से जयशंकर प्रसाद, पंत से सुमित्रा नंदन पंत और निराला से सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और देवी से महादेवी वर्मा। तो यदि यहाँ से प्रश्न बनता है तो आप जरूर इस प्रश्न का सलूशन दे सकते हैं, उत्तर दे सकते हैं। और अगला प्रश्न क्या है मॉडल पेपर का? प्रश्न संख्या तीन के अंतर्गत पूछा गया है, निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन का गद्यांश है, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगत यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी जो उसे दिन दिन अवनत के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहु के समान होगी जो उसे निरंतर उन्नत की ओर उठाती जाएगी। और इस गद्यांश के नीचे आप देख सकते हैं तीन प्रश्न दिए गए हैं। पहला है उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, दूसरा है यानी बा वाला गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, और तीसरा यानी साफ प्रश्न के अंतर्गत दो प्रश्न पूछे गए हैं, कुसंग का व्यक्ति के जीवन पर क्या प्रभाव होता है और कुसंग और अच्छी संगत में क्या अंतर है, अथवा युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो उसका क्या परिणाम होगा। इन प्रश्नों का उत्तर आपको इस गद्यांश से ही निकाल कर लिखना है। और यह प्रश्न जो पूछा जाएगा छह नंबर का पूछा जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं यह जो गद्यांश आधारित प्रश्न पूछा जाएगा आपसे प्रश्न संख्या तीन के अंतर्गत छह नंबर का पूछा जाएगा और दो गद्यांश होंगे। यहाँ पर भी एक गद्यांश दिया गया है तीन खा के अंतर्गत, और इसके नीचे भी प्रश्न दिए गए हैं कितने, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन प्रश्न दिए गए हैं इस गद्यांश के नीचे भी। आपको किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। आपको किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है, जिसके लिए आपको कुल कितने नंबर मिलेंगे यहाँ से, जिसके लिए आपको कुल छह नंबर मिलेंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो मैं इस प्रश्न संख्या तीन का उत्तर बताऊंगा आपको कि किस तरीके से आपको गद्यांश आधारित प्रश्नों का उत्तर अपनी बोर्ड परीक्षा में लिखना है, अपनी बोर्ड परीक्षा में लिखना है। आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए और इस वीडियो को आप अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको एक ऐसी शानदार ट्रिक बताई है जिसके माध्यम से आप छायावाद के प्रमुख कवियों को याद कर सकते हैं प्रसाद पंत निराला देवी ट्रिक के माध्यम से। और आप कमेंट कीजिएगा तो मैं जल्द से जल्द प्रश्न संख्या तीन का भी उत्तर आपको बता दूंगा। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।